की जारी कर दिया गया, यानी कि वन टू फाइव वाले विद्यार्थी का बहुत सारा परिवर्तन भी देखने को मिला। कई सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका दो चार अंक बढ़ भी गया, कई सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका दो चार अंक कम भी हो गया। कई सारे संस्थान से मिलाने के बावजूद उनका दो चार पांच अंक कम हुआ है। आखिरकार अब क्या परिवर्तन हो सकता है, कहां ज्यादा कंपटीशन है, कहां कम कंपटीशन है, किस कैटेगरी को ज्यादा बेनिफिट देखने को मिल रहा है। क्योंकि आप देखिएगा ईबीसी और एससी का जो मामला है उसमें किनको लाभ मिलेगा, सब कुछ जानेंगे। मेरे साथ नवीन सर हैं। कब तक रिजल्ट आ सकता है, सिक्स टू एट का कब तक आंसर किया आएगा, सब कुछ Cut Off में क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा, विद्यार्थी ये बहुत जानना चाह रहे हैं। और खासकर बता दें नवीन सर से कि नवीन सर का एक इंटरव्यू किया जाए। सर आपका स्वागत है एग्जाम टूर में।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
सर क्या क्या परिवर्तन देखने को मिला, चूंकि बच्चे आते हैं, आप लोग तुरंत क्लास विद्यार्थी एग्जाम देकर निकले आंसर की बताने लगते हैं, विद्यार्थी मिला भी लेते हैं लेते हैं, कई सारे लोग अस्वस्थ हो जाते हैं कि मेरा रिजल्ट इस बार पक्का है, लेकिन जब ऑफिशियल आंसर की आता है तो उसमें चार पांच इधर उधर वेरी करता है।
नहीं, ये तो स्वाभाविक है क्योंकि जितने भी कोचिंग संस्थान अपने हिसाब से जैसे रिजल्ट बनाते हैं तो सब जगह दो मार्क्स चार मार्क्स का फ्लक्चुएशन देखा गया है और ये संभव भी रहता है क्योंकि जो भी रिजल्ट दिया जाता है वो जैसे ही एग्जाम समाप्त होती है तुरंत उसका डिस्कशन कराया जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
तो चूंकि हड़बड़ाहट में डिस्कशन होता है तो दो चार मार्क्स माइनस जाना बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक्चुअल तब पता चलता है जब एक्चुअल आंसर की आता है।
हम्म। जी।
और एक्चुअल आंसर की में भी कंफ्यूजन इसलिए बना हुआ रहता है कि आयोग के तरफ से जो आंसर की जारी जारी किया गया है, फिर आपको दावा आपत्ति का समय दिया जाता है क्योंकि कंफ्यूजन वहां पर भी होता है।
हम्म। हम्म। जी।
अभी आप देखिए कि लैंग्वेज में, हिंदी में खास करके लगभग दो क्वेश्चन में लगता है कि कंफ्यूजन वाली स्थिति बनी हुई है और लगभग तीन से चार क्वेश्चन लगभग जीएस सेक्शन में है जहां के स्टूडेंट को डाउट है कि ये नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए, और एक क्वेश्चन संभवतः रीजनिंग में भी है।
हम्म। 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 जी। जी।
तो चार पांच क्वेश्चन का आपका वेरिएशन हो गया बोर्ड के अकॉर्डिंग और आपके अकॉर्डिंग, आप ये समझ रहे हैं और बोर्ड के अनुसार ये है।
हम्म। जी। जी।
तो पहले तो हम यही कहना चाहते हैं कि जो भी प्रश्न में आपको दिक्कत लगता है उसका दावा आपत्ति जरूर होना चाहिए।
हम्म।
आप उचित सोर्स से दावा आपत्ति करें।
हम्म।
अगर आप दावा आपत्ति नहीं करेंगे, छोड़ देंगे, अगर आप ही तरह सोच वाले अन्य कैंडिडेट भी मिल जाते हैं तो हो सकता है कि आपको परेशानी हो जाए, क्योंकि एक एक मार्क्स पर बहुत ज्यादा वेरिएशन संभव है।
हम्म। हम्म।
एक लाख साठ हजार टोटल एप्लीकेंट इसमें थे और बीपीएससी के डाटा के अकॉर्डिंग एक लाख सोलह हजार स्टूडेंट इसमें अपियर हुए थे।
हम्म। हम्म।
उसमें लगभग बारह तेरह हजार कैंडिडेट उर्दू वाले थे और एक्चुअल सामान्य वन टू फाइव वर्ग में अगर देखा जाए तो लगभग एक लाख चार हजार स्टूडेंट अपियर हुए थे और इक्कीस हजार सात सौ के करीब सीटें थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ओवरऑल अट्ठाईस हजार प्लस सीट थी, लेकिन सामान्य वन टू फाइव का सीट आपका इक्कीस हजार सात सौ के करीब था, जिसमें कि उर्दू का सीट लगभग इकसठ सौ के करीब था उसमें।
हम्म। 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 हम्म।
तो ओवरऑल इस अनुसार अभी आप देखेंगे कि जब आंसर की जारी किया गया, सारे कैंडिडेट मिलाए तो दो से चार मार्क्स, पांच मार्क्स, छह मार्क्स तक स्टूडेंट का मार्क्स घटा है।
हम्म।
तो दावा आपत्ति करने के बाद मे भी कि एक्चुअल में घटा हो, मे भी कि एक दो नंबर आपका बढ़ भी जाए अगर दावा आपत्ति करें, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट का कुछ न कुछ मार्क्स घटा है।
हम्म। हम्म।
और कई सारे ऐसे कारण हैं कि थोड़ा सा उथल पुथल की संभावनाएं बन जाती है।
हम्म। हम्म।
आप जो आ, किसी भी चीज का अनुमान लगाते हैं, जैसे अभी तांती तत्वा वाला ही मामला ले लीजिए, पहले वो लोग एससी कैटेगरी में थे, अब जाकर वो ईबीसी कैटेगरी में आए, तो अब नंबर ऑफ कैंडिडेट 200, 400, 500 ही कैंडिडेट होंगे, तो उसमें कुछ अच्छे भी कैंडिडेट होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो स्वाभाविक है कि जब एससी कैटेगरी से निकल करके ईबीसी में आए तो ईबीसी पर प्रेशर बनिस्पत थोड़ा सा तो जरूर बढ़ेगा और थोड़ा सा परेशानी बढ़ सकती है और वहां एससी के बच्चों को थोड़ा सा राहत हो सकता है।
हम्म। हम्म। ईबीसी के लिए मुश्किल हो सकता है थोड़ा। हम्म। जी।
तो ये सब भी छोटी छोटी ऐसी बातें होती है जो प्रभावित करती है। इसके अलावा कुछ यूं उदाहरण से आप समझिए कि आप जो दावा आपत्ति करते हैं, जो बीपीएससी आंसर की जारी किया, कई बार ऐसी बातें हो जाती है कि उनके पास हमेशा एक ऑप्शन लेके चलती है, जैसे ई ऑप्शन दिया गया है, हाँ, बचाव के लिए वो ई ऑप्शन रखती है।
हम्म। हम्म, बचाव के लिए ही बना था। हम्म।
तो उदाहरण के तौर पर आप यूं समझिए कि एक बार मामला आया था बीपीएससी के एग्जाम में ही वीर कुंवर सिंह को लेकर के, उस समय आरा का चूंकि वो मूल निवासी हैं, तो जब युद्ध लड़े तो उसमें आरा से रिलेटेड क्वेश्चंस उसमें पूछा गया था, लेकिन बीपीएससी के द्वारा ये दिया गया कि नहीं, वो फिजिकली पटना में उपस्थित थे, मतलब वो प्रूफ कर दिए कि हम अपने अकॉर्डिंग आंसर चेंज कर सकते हैं, ई ऑप्शन को वो आ, सही किए।
हम्म। वीर कुंवर सिंह को जी। हम्म। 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 हम्म।
तो बीपीएससी के पास ऑप्शन इस तरह का रहता है, तो एक आध मार्क्स का वेरिएशन यहाँ से संभव है।
हम्म।
तो आ, मेरा कहने का आशय यह है कि अभी बहुत सारे स्टूडेंट चूंकि लगातार बोलते हैं कि जो Cut Off रहा है मे भी इसके वजह से Cut Off में गिरावट होगी, तो हो सकता है कि Cut Off में एक दो मार्क्स का वेरिएशन संभव भी हो, लेकिन जो मूल Cut Off जैसे हम ही बताए थे कि 80 प्लस माइनस टू यूआर मेल के लिए और कैटेगरी बाय कैटेगरी अलग अलग हम Cut Off दिए थे।
हम्म। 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 क्या आप बताए थे सर, थोड़ा सा विद्यार्थी सुनना चाहते हैं।
नहीं नहीं, उस समय तो हम जो बताए थे कि यूआर मेल के लिए 80 प्लस माइनस टू, यूआर फीमेल के लिए 70 प्लस माइनस टू, ईडब्ल्यूएस मेल के लिए सड़सठ प्लस माइनस टू, ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 60 प्लस माइनस टू, बीसी टू के लिए 70 प्लस माइनस टू, बीसी फीमेल के लिए बासठ प्लस माइनस टू, बीसी वन या ईबीसी के लिए पैंसठ प्लस माइनस टू, फिर फीमेल के लिए पचपन प्लस माइनस टू, एससी के लिए चौवन प्लस माइनस टू और एसटी के लिए तिरपन प्लस माइनस टू मेल के लिए, फीमेल के लिए चौवालीस और चालीस के करीब था।
हाँ। जी, वही जो जी। जी। हम्म। जी।
तो कहने का मेरा ये आशय है कि जो भी Cut Off जारी हुआ था तो उस समय के परिस्थिति के अनुसार पूरा डेटा बेस बता करके उस हिसाब से दिया गया, तो वहां बहुत ज्यादा वेरिएशन संभव नहीं है, एक आध मार्क्स का उथल पुथल हो जाए तो बड़ी बात है।
हम्म।
लेकिन छात्रों को ये कहना चाहते हैं कि आप इसको लेकर के बहुत परेशान ना हो, आप अपना कर्म कर दिए, मेहनत कर दिए, मेरे या दूसरे के बताने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमारा अपना तर्क है, मानना नहीं मानना आपके जिम्मे है, और दूसरे टीचर अगर कुछ बताते हैं वो उनका पर्सनल तर्क है, लेकिन आपको चाहिए कि अगर आपको लगता है कि इस दायरे में हम आ रहे हैं तो निश्चिंत होकर के तो अगर दूसरा भी कंपटीशन भरे हैं या आगे का तैयारी करना चाहते हैं तो करिए, लेकिन जो इस दायरे के समकक्ष नहीं है, ज्यादा गैप है, उनको तैयारी में लग जाना चाहिए अच्छे से, और मे भी रिजल्ट अगर आपका आ जाता है इस बीच में, इससे बेहतर और क्या हो सकता है, नहीं तो फिर बीच में टाइम वेस्ट होने वाली बातें हो जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए करके बहुत ज्यादा इसमें हम टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं इन चीजों पे। अगर दावा आपत्ति के लिए आपके पास ऑप्शन है तो निश्चित रूप से दावा आपत्ति आपको करनी चाहिए।
सर एससी में और ईबीसी में क्या अंतर देखने को मिलेगा?
बहुत ज्यादा मेरे ख्याल से वेरिएशन नहीं होगा।
एक आध अंक मिल सकता है क्या?
एक आध अंक चूंकि थोड़ा सा उथल पुथल हुआ है तो संभावनाएं बन सकती है। वैसे भी आप देखेंगे कि एससी, एसटी, ईबीसी तक ज्यादा राहत में है। नंबर ऑफ कैंडिडेट के वजह से देख लीजिए और नंबर ऑफ वैकेंसीज के वजह से देख लीजिए, तुलनात्मक रूप से देख लीजिए कि जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए थे, इसलिए Cut Off देखिए यहाँ 40 से स्टार्ट होकर के महिला का Cut Off एसटी का और यूआर फीमेल का 70 तक गया, 30 मार्क्स का गैप है।
सत्तर।
आप देख लीजिए यूआर मेल में 80 प्लस माइनस टू है और एसटी फीमेल मेल में तिरपन प्लस माइनस टू है, यहाँ भी लगभग तीस नंबर का लगभग आपका अंतर है।
यानी तैतीस नंबर का।
तो इतना बड़ा गैप है due to category wise variation के कारण, ये सब दिन से रहा है और ये रहेगा।
सर जिस तरीका से आप देखे होगा टीआरई वन में जो गलती किया गया, टीआरई टू में जो गलती किया गया और उसमें महिला लोगों को जो आरक्षण भी हो गया, नहीं मिलना चाहिए उनको आरक्षण मिल गया। जैसे आप देखिएगा बिहार के निवासी की बात करिएगा तो कई सारे लोग यहाँ के निवासी भी बनवा लिए, कई सारे लोगों का जांच पड़ताल नहीं हुआ जिसके कारण अब बाहर निकल रहे गए निकल रहे हैं। कंप्यूटर शिक्षक का ही मामला देख लीजिए, कोर्ट भी संज्ञान लिया। इतना सारा संज्ञान के बावजूद क्या सरकार इस बार संज्ञान ले लेगी, आयोग इस बार संज्ञान लेगी?
जैसे इसी चीज को लेकर के इतना बड़ा प्रोटेस्ट हुआ और सरकार तक बातें गई, नेशनल मीडिया में भी ये बातें चली, तो हम तो आ, कम से कम अगर वेरिफिकेशन प्रोसेस में बदलाव हो जाती है और वन Candidate One Result का मुद्दा अगर प्रभावी रूप से सरकार तक पहुंची है, अगर उसको मान लिया जाता तो आप यूं समझिए कि मैक्सिमम स्टूडेंट का भला इसमें हो पाता, क्योंकि हजारों अभ्यर्थियों को इसके कारण से उथल पुथल होना है। अब आप पहले फाइनल वेरिफिकेशन कर लीजिए, इसमें कोई आपत्ति भी नहीं होनी चाहिए। आप बाद में फाइनल वेरिफिकेशन करने का क्या मतलब है? अगर सिर्फ ऐसा भी हो जाता है तो हजारों बच्चों का इसमें भला हो पाएगा, क्योंकि बाद में जो सीटें वैकेंट होती है यूं ही चला जाता है, वो अगली वैकेंसी में जाके ऐड हो जाती है। तो ये दोनों ऐसे मुद्दे हैं जिस पर गहनता पूर्वक सरकार को विचार करना ही चाहिए। अब क्या होता है नहीं होता है ये तो आने वाले दिन में पता चलेगा।
सर क्या जो आप बता रहे हैं जिस तरीका से बहुत सारे विद्यार्थी अभी भी इस पर कुछ ना कुछ अपना अपना विचार भी कमेंट करेंगे, टीआरई फोर का भी इधर सुगबुगाहट तेज हो गया है कि नवंबर तक में वैकेंसी दे देना है, जनवरी तक में सब कुछ कर देना है, क्या उम्मीद लग रहा है टीआरई फोर को लेकर?
नहीं, उम्मीद तो पूरी तरीके से है ही। अब है कि जैसे एक लाख साठ हजार वैकेंसी की बातें कही जाती है, तो दुविधा इस बात को लेकर के है कि एक लाख साठ हजार वैकेंसी में छब्बीस हजार वैकेंसी बताई जाती है कि कंप्यूटर टीचर का चौबीस या छब्बीस हजार, फिर उसके बाद बताई जाती है कि इसमें हेड टीचर, हेड मास्टर वगैरह की वैकेंसी भी रहेगी।
जी। हम्म।
तो प्रॉपर वे में one two five, six two eight, nine tenth का एक्चुअल वैकेंसी कितनी रहती है, इलेवन ट्वेल्थ का एक्चुअल वैकेंसी कितनी रहती है, या तो आने वाले दिनों में पता चलेगा।
हम्म।
लेकिन वैकेंसी ठीक ठाक टीआरई फोर में रहेगी। हाँ, लेकिन यही एक नोटिफिकेशन नवंबर दिसंबर के पहले अब संभावनाएं दिखती नहीं है।
रिजल्ट समय से आ जाएगा सर।
रिजल्ट तो सितंबर लास्ट तक अब दावे किए जा रहे हैं, रोज तो डेट ही बढ़ रहा है, इसलिए करके मैं भी चूंकि समय अभी है, सितंबर लास्ट तक रिजल्ट दे भी, दे भी सकती है आयोग।
जो भी एग्जाम टूर पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और कोई मन में प्रश्न होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। Sir one candidate one result और वेरिफिकेशन से कितना संख्या पर प्रभाव पड़ सकता है? और एक सबसे बड़ा आम सवाल है, टीआरई वन में भी टोटल रिजल्ट नहीं दिया गया, टीआरई टू में भी टोटल सीट का रिजल्ट नहीं दिया गया, क्या टीआरई थ्री में उम्मीद किया जाए कि सतासी हजार सात सौ चौहत्तर पद पर रिजल्ट दिया जाए?
कैसे उम्मीद करेंगे जब टीआरई वन में रिजल्ट नहीं दिया गया पूरा का पूरा, टीआरई टू में नहीं दिया गया, टीआरई थ्री में आप कैसे उम्मीद करते हैं? आप देखेंगे डेटा निकाल करके लगभग 35 से 40 परसेंट वैकेंसियां खाली रहती है। यूं देखिए कि डेढ़ लाख वैकेंसी टीआरई वन में थी, पंचानवे हजार स्टूडेंट का फाइनल हुआ। एक लाख बीस हजार वैकेंसी टीआरई टू में था, पैंतालीस हजार वैकेंसी खाली रह गया। आप जोड़ लीजिए कितनी वैकेंसी, वही स्थिति तो टीआरई थ्री में भी है।
इसमें कितना उम्मीद किया जाए?
उम्मीद तो हमेशा किया जाता है कि कुछ न कुछ सरकार बदलाव करेगी और मैक्सिमम स्टूडेंट का एडजस्टमेंट होना चाहिए। आप जब वैकेंसी निकालते हैं तो पूरी सीटें सीट भरने के लिए वैकेंसी निकालते हैं कि यूं ही वैकेंसी निकाल देते हैं कि हमको आधा सीट इसमें बचा करके आगे प्रोसीड कर देना है। तो ये तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं स्टूडेंट इस मामले को लेकर हमेशा से ठगे जा रहे हैं लगातार, और इस बार भी बहुत ज्यादा बदलाव की उम्मीद नहीं दिख रही है। बच्चे लगातार प्रोटेस्ट करते हैं, आवाज उठाते हैं, लाठी खाते हैं, लेकिन सरकार अपने पॉलिटिकल इश्यूज के कारण लगातार इस सिस्टम को प्रभावित करते आ रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद आपका।